आज भारत की तस्वीर बदल गई है अब वो समय गया जब हिंदू और मुसल्मानों में फूट पैता करके दंगे फसाद करवा जाते है अब जमाना एक ताका आ गया है आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको ये सब क्यों बता रहा हूं क्योंकि आज मैं आपको मंडी जिरा के उस क्षेंदर की तरफ ले जाने वाला हूं जहां हिंदू और मुसल्मान एक साथ रद्ध हैं लेकिन इलाका सरकारों की अंदेखी का शिकार हो रहा है जी आखिरिये भेद्भाव क्यों ये सवाल है उन नेताओं से जो वोट की राजनिती करते हैं और जीतने के बाद अपनी सूरत तक दिखाना मुनासिव नहीं समझते चलिए आज आज आपको बल घाटी के डिनक लेकर चलते हैं जानिए यहां रहने वाले मुसलिम समधाय के लोगों को कितनी सुवधाय मिल रही हैं चलिए डिनक गाउं की शुरुआत करते हैं यहां की सडक से क्योंकि यह सडक हमें डिनक गाउं तक पहुचाएगी हिमाचल प्रदेश में सडकों को भागय रिखाओं के लिए नामसे जाना जाता है और ये वही भागय रिखाए हैं जो आपको dhinak गव तक पहुचाएगी कनेट के दिनक तक जाने के लिए मातर 3 किलोमीटर कही सफरता है लेकिन इस 3 किलोमीटर के सफर को त्हकर्ते करते आपको आदे गंटे से भी जादा का समय लग जाता है आजादी के 63 वर्ष बीज जाने के बाद भी आज हिमाचर प्रदेश में रहरे अलपसंख्यों को सरकार की तरफ से ये सुविदाएं दी जा रही है हमारे गाउं में मुझे ऐसा लग रहा है और देखते भी आए के तकरीबन बहुत सालों से हमारा गाउं अब भी हिमाचर के पिछडे तरीन इलाकों में से है जो बहुत ही ज्यादा पिछड़ा हुआ है जबके यहां अभी तक सड़क नहीं बनी हुई है सड़क के सुविदा से लोग महरूम हैं कीचड में जाना पड़ता है और गाड़ी ये बारिश मगारा हो जाए तो गाड़ी तक नहीं चलती कोई मरीज हो जाए तो उसे अभी तक मतलब चार पाइट में उठा के ले जाना पड़ता है तो ये दशा है आज डिनक गाउं के पाशिन्दोगी जिने आज भी बिमारी की हालत में अपने परिजोनों को उठा कर ले जाना पड़ता है क्योंकि सरकारों ने कभी इनकी तरफ ध्यानी नहीं दिया भारत को आजाद हुए 63 वर्ष बीद गए और बल जैसे हाई प्रुफाइल इलाके की बीच बसा अलब संक्योंकों का ये चोटा सा गाउं आज भी पिछडे पन का एहसास दिलाता है यहां के बुजुर्ग भी सडक सुबिदा का लापाने के लिए अपनी जवानी से लेकर अब तक केबल इंतजार ही कर रहे हैं शाल हुमर हो गई है सरी सारी उमर आसे चिकले जर जनाब यह आज दुसांगे भी हुन बन जाए भी कर देगा है इस रोड को ऐसे देखते रहे दुकानों यार घरो में पानी उसी जाया इसको पका देखने के दिए काफी अर्चा से देख रहे हैं नाय ओरा नाय सरकार इसको देख रहे हैं या कुछी इसे के मलो या पका ओनाची जैसे विया रान नाली रगेरे डेन रगेरे इससा इड्यंग से बढ़ने के हलांकी बार बार कहना अच्छा नहीं लगता लेकिन एक बार फिर या दिला दे कि प्रदेश के लोक निर्मान मंत्री भी उसी जिले से तालूक रखते हैं जिस जिले के अलप संख्यकों का ये हाल हुआ है पर क्या करें मंत्री जी जिले से तालूग रखते हैं डिनक गाउं से नहीं तो देखा आपने की लोगनिवार मंत्री के ग्रिया जिला में रहने वाले अल्ब संख्यकों को किस तरह की सड़क सुविदाती जा रही है चली अब आपको इसी गाउं की एक और समस्य से रूब रुकराते हैं इस गाउं तक पहुंचने के लिए एक खड़ पार करनी पड़ती है लेकिन बारिश का पानी खड़ में जादा हो जाए तो फिर स्कूली बच्चों को भी मजबूरन छुटी करनी पड़ती है क्योंकि खड़ पर पुल ही नहीं है क्या है कनेड से डिनक गाओं के लिए सडक निकाली गई है सडक का हाल तो आपने देखी लिया लिकिन यहाँ सडक से बड़ी एक और समस्या है कनेड से डिनक के लिए जाने वाली तीन किलोमेटर की सडक में दो नाले आते हैं जिने पार करने के लिए लोगों को नाले के बीच जान जोकी में डाल करी पार करना पड़ता है बरसाद के इस मौसम में अगर नाले में पानी जादा आ जाए तो फिर स्कूल जाने वाले बच्चों को छुटी करके घर पर ही बैठना पड़ता है खड़े हैं, नाले वगएरा है, पुल नहीं है यहाँ हमारा स्कूल है, यहाँ मुस्लिम कम्यूनिटी के डिडो है, डबन है, यहाँ से बच्चे आते हैं लेकिन बारिश थोड़ी सी हो जाती है, खड में पानी आ जाता है तो बच्चे रुक जाते हैं क्रॉस करने के लिए स्कूल खड को कोई ऐसी चीज है नहीं, पुल नाम की कोई चीज नहीं है जिससे बच्चे आ जा सकें, उन्हें विचारों को मजबूरन छुटी करनी पड़ती है सद्यों से जो इस सड़क में किसी ने भी गौर्च नहीं फरमाया है और इस क्यालती है बहुत खराब है और मैं स्थानी विधायक और प्रसासन से यह गुजार्श करना चाती हूँ कि वे यहाँ पर आए सड़क का दोरा करें और इस सड़क को जो है सुधारने का प्रेतन करें ग्रामणों ने सड़क सुधा की मांग कई बार जन प्रतिनीद्यों के सामने उठाई ऐसा नहीं कि जन प्रतिनीद्यों ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया ध्यान दिया तो सिर्फ इतना कि आश्वाष्ण देकर अपना दाईत्व पूरा समझ लिया तो ये तशा है आज मुस्लिम समधाय से परिपूर्ण डिनक गाउं की आज डिनक गाउं के लोग जन प्रतिनीद्यों से इतने दुखी हो गए हैं कि वे अब सीधे तोर पर ये आरप लगाने लगे हैं कि जन प्रतिनीद्यों ने उनका इस्तिमाद हमेशा एक वोट की तरह किया है इस पर भी विस्ताह से बात करेंगे और साथ ही बताएंगे आपको की और कौन-कौन सी परिशानी उसे जूज रहे हैं दिनक के बाशिंते देखते रहे हैं आखिरे वेदबाव क्यूं कि उस देखते हैं आखिरे वेद्टनी आखिरे वेद्टनीद्यों Contemporary, Salsa, and many more. Special course for ladies and couples. We also provide special theme-based dance classes. For further details, please contact Kamal Academy of Media and Arts, 21.5 Palace Kalonine, Mandi, Himachapradesh. Call on 988-221-339. दिनक गाओ एक मातर ऐसा गाओ है, जहांके सेंकड़ों लोग आज विदेशों में जाकर नौकरी कर रहे हैं. क्योंकि हिमाचल सरकार के पास इनके लिए रोजगार नहीं है. अगर विदेशों में नौकरी नहीं तो फिर पड़ लिखकर खेती बाड़ी का काम करने को मजबूर है. आलम यह हो गया है कि यहां के लोगों का नेताओं पर से विश्वासी उड़ गया है. ना रोजी, ना रोटी, ना रोजगार और ना ही व्यवसाय का अन्यकोई सादर. फिल भी सरकार कहती है कि अलब संख्यों के उठ्थान के लिए काम किया जा रहा है. समझ में नहीं आता कि गोशित होने वाले बजट को ऐसी कौन सी जगा खर्च करके अलब संख्यों के उठ्थान के दाविकिया जा रहे है. जबकि वास्तविक्ता में दिख रही सच्चाई को देखने से नजरे चुराई जा रही है. दिननक गाओं एक मत्र ऐसा गाओं है जहांके लोग रोजगार की तराश में प्रदेश तो क्या देश ही छोड़ कर चले जाते हैं. क्यूंकि उन्हें मालूम है कि यहां उनके लिए रोजगार की कोई विवस्ता मौजूद नहीं है. बिल्कुल उनको नौकरी नहीं है, वो सोचते हमने पढ़के क्या किया, वही खेतों में काम कर रहे हैं. और भी इस तरीके से मतलब हर हमारे नेता विचारे इलेक्शन के मौगे पे आते हैं यहां. इलेक्शन के लादा उन्हें कोई वक्त नहीं मिलता यहां. कि लोगों की समस्याओं पूछी जाएं क्या हैं, किन परिशानियों में लोग जिन्दगी व्यतीत कर रहे हैं, और कैसे रह रहे हैं. जिस सेक्ड़ों की ताजाद में नौजबान बाहर हैं, फोर्ण में हैं, और कफी ज़्यादा फोर्ण क्रेंसी एन आर आईज तैसा जो है प्रदेश के लिए देश के लिए आता है, जिससे देश का और प्रदेश का नाम आता हो, तरक्की की तरफ जाता है. दिनक गाओं में आज आलम ये हो गया है, कि लोगों का नेताओं पर से विश्वास ही उठ गया है. क्यूंकि चुनावों के दुरान इन्हें बड़े-बड़े सपने तो दिखाये जाते हैं, लेकिन बात में उन सपनों को वही नेता चकना चूर करके रख देते हैं. इस गाओं में कभी विधायक महुदे तक ने आने की जैमत नहीं उठाई. सरकारी योजनाए गाओं तक पहुंचना तो दूर की बात. विरु रिपोर्ट के चनल दिनक तो जिस गाओं में कभी विधायक महुदे ने भी अपना पाओं नहीं रखा हो, वहां की जनता का नेताओं और सरकार पर से बरोसा उठना लाजमी है. चलिए अब आपको गाओं के लोगों की कुछ और समस्चाओं से रूबरू कराते हैं. कई सरकारी दुकाने टपक रही हैं तो कहीं बिजली की तारे मौत खोद्दावत दे रही हैं. जानिए इन सब के वारे में जनता की जुबानी थी. मैं तरजी का काम करता हूँ और यहां मुझे पंचार की तर्फ से दुकार अलोट होई थी, इसको अर्सा कम से कम 17-18 साल होगे मुझे यहां करते हूए और अब इसकी जो छट है, वो गिरने जा रही है, हमारा रोजगार इसी पर निर भेर है, और पर साथ में इसका पाड़ी भी अंदर गोज़ जाता है, हमारे गर के उपर से जो लाइन जा रही है, उसका बदलवाने के लिए हमने नए तीन पोल खड़े करवाए, दो साल पहले खड़े करवाए थे, तो मैंने S.D.O. साब के पास और है, J.E. के पास एलक्टिक सीटी डिपार्टमेंट में कम से कम एक हजार चकर कार दिये दो साल के अंदर, तो उन्होंने आज तक वो हमारी तारें जो हैं, वो दूसरे नए पोलों के ओपर शिफ्ट नहीं की, और वो तारें जो हैं, वो पोल जो हैं, वो हमारी हदूद के अंतर हैं, हमारी जमेन के ओपर हैं, क्या बोलते हैं आपको जब वो हमें टरकाते रहते हैं, ऐसे ही बोलते हैं, कर देंगे हो जाएगा, कर देंगे हो जाएगा, इसके इलावा और कुछ नहीं करते हैं, फिजिकली कोई अक्षन नहीं है उनका, बिदायक दिले राम से उनको कोई पचास दफा टेलिफोन करवा दिये, इन तारों से क्या खत्रा है है, इन तारों से खत्रा है है, जी के लाइन मेरे गर के उपर से जारी पराणी लाइन, तो आगर बच्चे जाएंगे तो कोई अगर तारों के जाँ टाच हो गया तो अमर जाएंगे, बच्चे कौन जीमेदार हो गा इस बात का? तो ये स्तिती है डिनक गाउं की, जहां दुकाने टपक रही है, बिजली की तारे मौत को नियोता दे रही है, और तो और ग्रामनों के पास नालियों तक की कोई सुविदा मौजूद नहीं है, घूम फिर के वही सवाल की आखिर अल्व संक्यों को के लिए खर्च किया जान क्यूं? है झाल के अल्व सर्दो रही जान का सब्सक्राइब टारे में पास्सक्राइब च्वाल अजयों को आखिर खर्च की क्या फिर तक्नक्त्न को एक ऑंट दो जाना प्रब्चा सेर्च को है चाहां चाहां धुलिख नुग्ड़ स्क्राइब टन्यों तार्यार ट्रों नहीं ऐसा नहीं कि राजर सरकार ही अल्प संख्यकों के विकास के लिए धन घर्ज करती है के अंदर सरकार ने भी अल्प संख्यकों के लिए कई योजना चला रखी है लिकिन सवाल एक ही कि आखिर उन योजना को अल्प संख्यकों तक क्यों नहीं पहुचा जा रहा है अगर नाचर विदाय की माने तो उन्होंने डिनर के विकास के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है जरा सुनिए पक्ष और विपक्ष का बयान यहां पे आज चर्चाएं हुई यहां सारी जनता ने और सारे अलपसंखेकों ने यह मांग उठाई है कि यहां का जो मिडल स्कूल है मिडल स्कूल को इसका दर्जा बढ़ाया जाए और इस स्कूल को हाई स्कूल तक पहुँचाया जाए ताकि यहां के जो अलपसंखेक हैं दलित लोग हैं यहां के इनके बच्चों को यहीं पर रोजगार मिर सके जबकि भारत सरकार की तरफ से क्रोडो रुपे की ऐसी स्कीमे चली है जो अलप संक्यों के हित के लिए है और कई विवाग ऐसे हैं जो इसी काम के लिए लगे हैं लेकिन उसके बाप जूद भी यहां स्कीमे नहीं पहुंच रही हैं हमें बड़ी दुख है और हम जिला प्रसा जैर के बाद पहली बार सड़क बाह पर निकली है और पिम्जी वाई में वह सड़क बनी थी और Adams इसको पक्का भी किया था और हमें दिनक तक उसको पक्का करने के लिए बहां पर जितने भी तारकोल के ड्रूम रखे जाने थे यह सड़क बनी थी पोरा मैटीरिया रखा गया लेकर बदकिश्मती से के हम उस वक्त जीत नहीं सके और वहां से वो ड्रम भी उठा दिये गया और सडक जियों कित्यों रही वो नहीं बने लेकर अब हमने मानिया मुख्यमत्रजी से धबन और दिन को डुगराईं को जोनने के लिए पूल का प्रावधान भी कर ल लिए उसके लिए डिपियार बन रही है बड़ी जल्दी वो काम लग जाएगा और दिन को हमने चारों तरफ से सडक से जोड़ दिया है तो कॉंग्रेस कहती है कि प्रशासन योजनाओं को अलप संख्यकों तक पहुचाने में नाकाम है वही भाजबा विदाय की माने तो डिनर गाउं को चारों तरफ से सडक सुविदा से जोड़ कर विकास के नए आयाम स्ताबीद किये गए है तो फिर गाउं की दूरदशा जो हमने दिखाई उससे क्या करेंगे सोचिए कौन से ही है आज के लिए इतना ही जल्द मिलेंगे किसी नए मुद्धे के साथ तब तक के लिए इजाज़त नमस्का तक के लिए झाज़त झाल झाल